Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के? करिश, तो आप जानते हैं स्टूडेंट्स कि आज अनअकैडमी इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा और सबसे जबरदस्त platform है। अगर आप अनअकैडमी को सब्सक्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर्स से पढ़ने का मौका मिलेगा। भूगोल lakshya 2023 और इंडिया Geography हम कर रहे हैं और जबरदस्त पे जबरदस्त session होने वाले हैं इस बार, है ना। इस बार ये मान के चलो अल्टीमेट session है, अल्टीमेट। बस आप इसको, मेरे सेशंस को लाइक करते रहना, शेयर करते रहना, नोट्स बनाते रहना, रिवीजन करते रहना और मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहना। कोई भी क्वेश्चन हमारी क्लास से बच के नहीं जाएगा। तो हमेशा की तरह मैं क्या बोल रहा हूं आपको, नोट्स बनाना है, दूसरा रिवीजन करना है रेगुलर, और मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहना। कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो अपन से बच के जाएगा। तो मेरा नाम है Naveen Tanwar, 8 year teaching experience है, 6 टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूं, geography से मास्टर्स, यूजीसी नेट और जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं। Online teaching experience more than 3000 hours है UPSC CSE के फील्ड में। तो ये देखिए, एक सेकंड, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है अनअकैडमी अंडरस्कोर Naveen Tanwar. जो बच्चे पहली बार मुझसे जुड़ रहे हैं, मेरी क्लासेस को देख रहे हैं, मेरी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन, मेरी प्लस क्लास हो, स्पेशल क्लास हो, यूट्यूब क्लास हो, सब इधर नोटिफिकेशन मिलेगा। और जिस भी बच्चे को अनअकैडमी का Subscription या एडमिशन लेना है, उससे पहले किसी भी तरह का डाउट है वो मुझे यहाँ पे मैसेज कर सकता है। एक और तरीका है आपका मुझसे कम्युनिकेशन करने का, अनअकैडमी ऐप पर एक कम्युनिटी फीचर है आपकी ऐप पर, उधर आपका जो भी डाउट हो सब्जेक्ट से रिलेटेड वो उधर टाइप करके आप मुझसे पूछ सकते हो। ये दो तरीके हैं आपके मुझसे जुड़ने के। अब अनअकैडमी क्यों ज्वाइन करना है यार, है ना। अब प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या आवश्यकता है। रिजल्ट देखिए हमारे अल्टीमेट रिजल्ट साल 2020, साल 2021 और 22 वाला इससे भी बड़ा आएगा। उसके साथ साथ इंडिया के बेस्ट एडुकेटर, स्टार एडुकेटर्स है, कहने के लिए नहीं, हम स्टार एडुकेटर्स है अनअकैडमी पे अनडाउटेडली। आप अपना ऑप्शनल हो, जीएस का बैच हो, कुछ भी चेंज करना चाहते हो, आपको फ्लेक्सिबिलिटी है। उसके साथ लाइव देखो, रिकॉर्डेड देखो, जितना चाहे उतना देखो जब तक आपके पास Subscription है। डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशंस है, प्रिंटेड नोट्स मिलेंगे, एंड टू एंड प्रिपरेशन है, mentorship, answer writing practice, practice सब कुछ है।
साल 2023 पे अनअकैडमी आपके सामने लेके आया है 23% का जबरदस्त डिस्काउंट, ठीक है। मतलब यूजुअली आप मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 लगाते हो, आपको 10% डिस्काउंट मिलता है, लेकिन अभी आपको 23% तक का डिस्काउंट मिल रहा है। लेकिन ये ऑफर सिर्फ सिक्स्थ ऑफ जनवरी है ना, परसों तक ही वैलिड है। इसका बेनिफिट क्या होगा, ठीक है, बेनिफिट देखो इसका, आपने 18 महीने का प्लस लिया 67,800 वाला, मेरे रेफरल कोड NAVEEN1, बस याद रखना एग्जैक्टली ऐसा ही कोड अप्लाई करना है, इसे 52,206 का पड़ेगा, तो 23% ऑफ। अगर आपने 18 महीने का आइकॉनिक लिया 94,000 के आसपास वाला 73,000 के आसपास पड़ेगा। लिमिटेड टाइम के लिए 6 जनवरी तक कुछ नहीं करना, फटाफट कोड लगाओ, 2024-25 जो भी आपका टारगेट है मेरे साथ जुड़ जाओ। और ये रफ्तार बैच है, ये रिवीजन बैच है, ये हमारा प्रीलिम्स 2023 के लिए, ठीक है, इंग्लिश में है, तो ये 5 जनवरी कल से शुरू हो जाएगा। एक और आरंभ बैच है, ये 12 जनवरी से शुरू हो रहा है, ये 2024 को टारगेट कर रहे हैं। इसमें जो बच्चा एक बार के में पैसा नहीं दे सकता तो किश्तों में चुका दो भाई, पढ़ो। लेकिन अनअकैडमी आपको लोन के जरिए Subscription की फैसिलिटी देता है, तो ये भी आपके पास विकल्प है। भारत का भूगोल हम कर रहे हैं। कल की क्लास में हमने फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया की बात की थी। इस पर्टिकुलर शब्द का मतलब क्या है ये भी मैंने कल आपको बता दिया था। की हालचाल है भाई, मस्त हो? चलो एक बार बता दो, आपके हालचाल पूछ लेता हूं, आपके हालचाल पूछ लेता हूं, मस्त हो? ओके, ऑल गुड, फैंटास्टिक। आज देखो क्या करते हैं, आज क्या धमाल मचाते हैं हम, ठीक है। आज की क्लास में आपको बहुत आनंद आने वाला है। एक सेकेंड, तो फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया करेंगे और मैंने बोला था हमारे 6 फिजियोग्राफिक डिवीजन है, उत्तर उत्तर पूर्व की पर्वतमाला, उत्तर भारत का मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, भारत का मरुस्थल, तटीय मैदान और द्वीप समूह। तो शुरुआत करेंगे हम उत्तर और उत्तर पूर्वी पर्वतमाला। तो उत्तर और उत्तर पूर्वी पर्वतमाला का मतलब क्या है? ये अगर इंडिया है।
ठीक है, तो यहां पे जो हमारी उत्तर और उत्तर पूर्वी पर्वतमाला, इस क्षेत्र को हम देखने वाले हैं। ये ये क्या है, ठीक है। तो पहले तो आज मैं आपको कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज बताना चाहता हूं, बेसिक बेसिक बातें, है ना। तो बेसिक बातें जैसे आप बहुत सारी चीजें सुनते हो ना बेटा, कई बार कंफ्यूजन हो जाता है यार, कभी माउंटेन रेंज लिखा है, कहीं माउंटेन सिस्टम लिखा है, कहीं कॉर्डिलेरा लिखा है, कहीं पीक लिखी है, कहीं रिज लिखा है। इतना कंफ्यूजन क्यों है मेरे भाई? तो एक एक करके सबको हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे माउंटेन रिज क्या होती है। माउंटेन रिज किसको बोलेंगे? माउंटेन रिज, पर्वत कटक क्या होता है, ठीक है, पहली बात। ओके, बहुत बढ़िया। फिर माउंटेन रेंज क्या है वो देखेंगे, माउंटेन रेंज किसको बोलते हैं। फिर हम देखेंगे माउंटेन चेन क्या है, चेन चेन। फिर हम देखेंगे माउंटेन सिस्टम क्या है, सिस्टम। ओके, कई बार आपको माउंटेन पीक शब्द देखने को मिलेगा, माउंटेन पीक, ओके, <clears throat> या कॉर्डिलेरा, ये क्या है? ये सारे शब्दावली को आज हम समझने की कोशिश करेंगे। ये आपको लिखना है, मतलब ये रिटर्न में नहीं मिलेगा, है ना, ऐसे नहीं मिलेगा, ये आपको अपने हाथों से खुद ही लिखना है। तो सबसे पहले माउंटेन रेंज रिज क्या है? ये है आकार में माउंटेन रिज कटके क्या होती है, आकार में लंबे व संकरे, ठीक है। और बेसिकली जब आपने देखा होगा माउंटेन बिल्डिंग के लिए आपके फोर्स काम कर रहे हैं तो चट्टानों के अंदर वलन पड़ने से बन रहे हैं ना, तो चट्टानों के मुड़ने से, चट्टानों के स्तरों के मुड़ने से ये बनते हैं, ठीक है। सेकंड आ गया हमारा माउंटेन रेंज क्या है। माउंटेन रेंज जिसको रेंज बोलते हैं, तो बेसिकली बेटा जो रेंज होती है ना, रेंज, रेंज पे जाने से पहले मैं आपको एक बार माउंटेन पीक बता देता हूं। माउंटेन पीक का मतलब वो पर्वतीय क्षेत्र जो अपने आसपास के बाकी पर्वतों से या आसपास के क्षेत्र से सबसे ऊंचे होते हैं।
तो ये क्या है? सर्वोच्च नुकीला भाग, सर्वोच्च नुकीला भाग जो पर्वतीय क्षेत्र में अन्य चोटियों या निकटवर्ती क्षेत्रों से सर्वोच्च सर्वोच्च होता है। आगे बात समझ में, माउंटेन पीक है वो पीक, जैसे आप बोलोगे के टू है ना, या आप नंगा पर्वत बोलोगे, या आप नामचा बरवा बोलोगे, माउंट एवरेस्ट बोलोगे, तो वो क्या हो गया, पीक हो गई। Is it clear? Peak के बाद आते हैं रेंज। तो बेसिकली जो रेंज है ना, एक सीधी रेखा में बेटा है ना, एक सीधी रेखा में, एक सीधी रेखा में आपके इसके अंदर क्या है, बहुत सारे रिजेस मिल सकते हैं, फिर कुछ आपकी वैलीज मिल सकती है, ओके, फिर आपके कुछ पीक्स मिल सकते हैं, कुछ पीक्स मिल सकते हैं एक सीधी रेखा में। तो बेसिकली ये पहाड़ियों का, पहाड़ियों, घाटियों या और लिख लो, और शिखरों का एक क्रम है, शिखरों का एक क्रम है जो क्या है, एक सीधी रेखा में, एक सीधी रेखा में चलेगा। जैसे ग्रेट हिमालय, महान हिमालय क्या है, उसमें बहुत सारे कटके है, पीक्स है, वैलीज है। फिर मध्य हिमालय, शिवालिक, तो वो क्या है, रेंजेस है वो। चलेगा, ओके। अब माउंटेन चेन, माउंटेन चेन मतलब अगर कोई क्षेत्र ऐसा हो, कोई ऐसा क्षेत्र आपको देखने को मिलता है जहां पे अलग अलग युगों में निर्मित पर्वतों की क्या है, एक आपको क्रम मिलता है, है ना। क्या है यहां पे, अलग अलग युगों में निर्मित पर्वत जो समानांतर रूप से फैले हैं। This is mountain chain. फिर आप कहोगे क्या सर ये माउंटेन सिस्टम और बता दो, ये माउंटेन सिस्टम क्या है? चेन हो गया बेटा माउंटेन सिस्टम, माउंटेन सिस्टम समझ में आ रहा है आपको? ये ये क्या है? ये अलग अलग युगों में है, ये एक ही, एक ही युग में निर्मित पर्वतीय श्रृंखलाएं। ये हो गए माउंटेन सिस्टम। फिर आया कॉर्डिलेरा। कॉर्डिलेरा, कॉर्डिलेरा कहता है कि बहुत सारे माउंटेन सिस्टम का ग्रुप, ग्रुप है, बहुत सारे माउंटेन सिस्टम का ग्रुप है ना, अनेक या बहुत से माउंटेन सिस्टम्स का एक समूह है। जैसे एग्जांपल इस वाले का पर्टिकुलर मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आप उत्तर अमेरिका में चलो बेटा, उत्तर अमेरिका का जो प्रशांत महासागरीय तट है, उत्तर अमेरिका का प्रशांत महासागरीय सागरीय जो तट है, वहां पे आपको ये कॉर्डिलेरास अलग अलग या, या बहुत से बहुत से माउंटेन सिस्टम का एक समूह, मतलब माउंटेन सिस्टम एक ही युग में, तो एक माउंटेन सिस्टम है जो एक युग में बना, एक और माउंटेन सिस्टम है जो एक यु-, एक युग में बना होगा, एक और माउंटेन सिस्टम है जो एक युग में बना होगा, उन सबका एक ग्रुप है ये आपका कॉर्डिलेरा। ठीक है, चलेगा। तो इन कॉर्डिलेराज में क्या होता है बेटा, इन कॉर्डिलेराज में क्या होता है, कहीं पे तो ये एक दूसरे के पैरेलल हो सकते हैं, है ना, कहीं पर एक दूसरे के पैरेलल हो सकते हैं, कहीं कहीं पर एक दूसरे के समानांतर, या ऐसा भी हो सकता है कहीं कहीं पर ये किसी एक, एक केंद्रीय गांठ में आके मिल जाए, है ना, केंद्रीय गांठ या नोट में आकर मिल जाए, मतलब वो एक दूसरे के साथ कन्वर्ज हो जाए, कन्वर्ज लगे आपको कि इधर आके मिल गए, ये वाला भी, ये वाला भी, ये वाला भी, ये वाला भी। तो दोनों फॉर्म में हो सकते हैं, समानांतर रूप में या एक केंद्रीय गांठ के रूप में। तो हमने देखा mountain ridge, okay, mountain range, उसके बाद mountain chain, mountain system, mountain peak और कॉर्डिलेरास। तो this is something new. Last session, last year के सेशंस में ये सारी चीजें मैंने नहीं कराई थी, और भी बहुत सारी चीजें इस बार होने वाली है, है ना, अद्भुत चीजें होने वाली है। लिख चुके हो आप सभी लोग? जल्दी से बताइए, लिख चुके हो? ओके, तो हम सबसे पहले करेंगे, हम सबसे पहले जो भारत का फिजियोग्राफिक डिवीजन है, उस फिजियोग्राफिक डिवीजन में सबसे पहले हम करने वाले हैं north and north east mountain, है ना। तो उत्तर और उत्तर पूर्वी पर्वतीय जो पर्वतमालाएं हैं, तो बेसिकली उत्तर और उत्तर पूर्वी पर्वतमालाओं में मैं आपको बता देता हूं कि जो अगर जब हम इंडिया की बात करते हैं बेटा, यहां हमारे पास क्या क्या है, सुनो, great Himalaya, great Himalaya, okay, middle Himalaya, या इसको वृहद हिमालय बोलते हो आप, वृहद हिमालय। फिर ये एक है, फिर आपका है मध्य हिमालय, मध्य हिमालय, ओके। फिर आपका ये सब माउंटेन है बेटा। उसके बाद आपका शिवालिक आ गया, शिवालिक आ गया, है ना, शिवालिक, शिवालिक आ गया, ये लो ये। अब इसके अलावा भी अगर हम इंडिया में देखें तो ग्रेट हिमालय के इमीडिएट नॉर्थ में हमें मिलता है ट्रांस हिमालय, यहां इसके नॉर्थ में मिलेगा ट्रांस हिमालय, जिसको हम बोलते हैं पार हिमालय, पार हिमालय।
अब, अब इन, ये जो हमारा हिमालय है बेटा, ग्रेट हिमालय, मध्य हिमालय, शिवालिक में यूजुअली ये एक दूसरे के पैरेलल है, पैरेलल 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 पैरेलल, लेकिन कहीं कहीं पे ये एक दूसरे के साथ मर्ज भी हो जा रही है, कन्वर्ज भी हो जा रही है। ओके, चलेगा ये, इतना चलेगा, इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो हमारे इस डिस्कशन के अंदर हिमालय, मध्य हिमालय, शिवालिक तो है। अभी हम दो तीन चीजें करने वाले हैं यहाँ पे। एक तो ये ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय है ये हमारा, और ये पामीर की गांठ है ये, है ना, पामीर गांठ है ये। ये डिस्कशन पहले इन दोनों को कर लेते हैं बेटा, है ना, इस डिस्कशन को कर लेते हैं, उसके बाद हम चलेंगे ग्रेट पे, मिडिल पे और शिवालिक पे, नॉर्थ ईस्ट में चलेंगे। अभी बात करते हैं पहले ट्रांस हिमालय की और फिर बात करेंगे पामीर की गांठ। इसको पामीर नॉट क्यों बोला जाता है, क्या कारण है इस पामीर गांठ का, और ये पामीर की गांठ अगर बोले तो ज्योग्राफिकली ये किस कंट्री में लोकेटेड है, इन सब बातों पे बात करने वाले हैं। ठीक है, तो देखते हैं एम्प्टी स्पेस है या नहीं। ये सब मिटा दूं, देखो अभी विदाउट, जैसे ही ये मैं आपको दूंगा तो ये इरेज करूंगा तो ये बेटा मिट जाएगा, ये पीडीएफ में नहीं रहेगा। किसी ने स्क्रीनशॉट लेना है ले ले, ठीक है, फिर आगे मैं शुरू करता हूं। बात करते हैं सबसे पहले, सबसे पहले बात करते हैं ट्रांस हिमालय की। ट्रांस हिमालय तो बेसिकली इमीडिएटली बेटा ये हमारे ग्रेट हिमालय के नॉर्थ में है, वृहद हिमालय के उत्तर में है। ठीक है, इसको हम तिब्बतन हिमालय भी बोलते हैं। कई बार आपको कई जगह ये तिब्बतन हिमालय के रूप में भी अगर कहीं नाम मिलता है तो इस, इस नाम से भी आप इसको देख सकते हैं। तो ग्रेट हिमालय के नॉर्थ में है और बेसिकली इसके अंदर आता क्या क्या है ये मान के चलो बेटा, this is our great Himalaya. ये मान के चलो कि ये हमारा ग्रेट हिमालय है, ये ग्रेट हिमालय है, ठीक। चलो, ये ग्रेट हिमालय है, वृहद हिमालय।
वृहद हिमालय है। इस वृहद हिमालय के नॉर्थ में है हमारा ये ट्रांस हिमालय। अब इसमें क्या क्या है, इस ट्रांस हिमालय के अंदर क्या है बेटा सुन लो। एक है कराकोरम, कराकोरम, कराकोरम श्रेणी, उसके बाद है लद्दाख, दिस इज लद्दाख, और दिस इज जास्कर, ठीक है, जास्कर। अब ये तीनों आपको इंडिया में देखने को मिल रही है। इसी लद्दाख का जो एक एक्सटेंशन है, लद्दाख वाले का ही एक्सटेंशन है, लद्दाख वाले का ही एक्सटेंशन है आपके तिब्बत में कैलाश के नाम, कैलाश के नाम से, कैलाश श्रेणी के नाम से। तो ये सबका सब क्या है? ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय। नाम सुना होगा आपने ये सभी, नाम सुना है, नाम सुने हैं इन्होंने। ओके, इसकी जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है इस वाले की, यहां वाले की, ये केटू है या गॉडविन ऑस्टिन 8611, 8611 मीटर ऊंची। इस वाले में जो आपने एक नाम सुना होगा नंगा पर्वत, है ना, नंगा पर्वत, दिस इज नंगा पर्वत, नंगा पर्वत किसमें है बेटा ये? जास्कर, जास्कर याद रखना, ये किसमें है? कराकोरम श्रेणी में। ओके, दिस इज नंगा पर्वत 8126, दिस इज 8126, 8126 मीटर। अब जो ये कैलाश श्रेणी है ना बेटा, इस कैलाश श्रेणी से, इसी कैलाश श्रेणी से आपकी एक रिवर निकलती है जिसको आप आ, इस रिवर को आप जानते हो, इसी, इसी कैलाश श्रेणी से एक रिवर निकलती है जिसको आप सिंधु नदी के नाम से जानते हो, सिंधु, इंडस। तो सिंधु क्या है? ट्रांस हिमालय से निकल रही है बेटा, ट्रांस हिमालय से।
फिर इसी जो करा, ये जो कराकोरम है बेटा, इसी कराकोरम श्रेणी के, याद रखना, इस कराकोरम श्रेणी के नॉर्थ ईस्ट, इसी कराकोरम श्रेणी के नॉर्थ ईस्ट में, इसी कराकोरम श्रेणी के, इस श्रेणी के नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट में, उत्तर पूर्व में आपको एक पठार मिलता है, लद्दाख पठार, लद्दाख प्लेटू, जो कि बहुत सारे प्लेन्स में, बहुत सारी पहाड़ियों में विभाजित है। कुछ प्लेन्स मिलेंगे यहां पे, कुछ आपको पहाड़ियां मिलेगी। जैसे आपने नाम सुना होगा सोडा प्लेन, अक्साई चिन, ये सब यहां पे आपने सुना है, नाम सुना है, डेपसांग प्लेन। तो क्या क्या है यहां पे? सोडा प्लेन, अक्साई चिन, है ना, डेपसांग प्लेन, ये सब इसी के ही हिस्से है। लिख लिया, ये सब लिख लिया, सब लिख लिया। अब आगे की कहानी देखो, आगे की कहानी देखो। इसको, इसको कुछ टाइम के लिए मैं यहां से हटा रहा हूं बेटा, इसको कुछ टाइम के लिए मैं यहां से हटा रहा हूं। आई होप ये आप लिख चुके होंगे। इसको कुछ टाइम के लिए मैं यहां से हटा रहा हूं। ये ट्रांस हिमालय है पूरा, दिस इज ट्रांस हिमालय। अभी आगे चलते हैं, this is Pamir, Pamir knot है ये, पामीर की गांठ। अब बेसिकली पामीर गांठ है क्या, अगर पूछा जाए व्हाट इज पामीर नॉट, तो ये एक बेटा विशिष्ट भौगोलिक विशेषता है, है ना, विशिष्ट भौगोलिक ये फीचर है ना, जिसमें दुनिया के कुछ प्रमुख माउंटेन रेंजेस आके कन्वर्ज हो रही है ना, कन्वर्ज। माउंटेन बिल्डिंग के फेज में कुछ ऐसा दौर आया कि बहुत सारी माउंटेन रेंजेस यहां पे आके कन्वर्ज हो रही है। जैसे अपनी कराकोरम वाली, ये अपनी कराकोरम वाली, ठीक, कराकोरम, ओके। उसके बाद इसमें अलग अलग रेंजेस है, बहुत सारी अलग अलग रेंजेस इसमें आके कन्वर्ज हो रही है। तो एक नोड बन गई बेटा, एक नोड बन गई। तो ये कौन कौन सी रेंजेस इसमें आके मिल रही है? आपने नाम सुना होगा तिएन शान, कुनलुन शान, कराकोरम, हिंदू कुश, नाम सुने आपने? तिएन शान, कुनलुन शान, ओके, अपनी कराकोरम वाली भी है, ओके, हिंदू कुश है। तो यहां पे एक नोड बनता है जिसको हमने बोला है पामीर की गांठ। चलेगा? चलेगा आपको ये सब? अब आपका एक होमवर्क है, आपका एक होमवर्क है, बड़ा सरल सा होमवर्क है। होमवर्क आपका एक होमवर्क है, आपको ये बताना है, आपको ये बताना है कि roof of the world, roof of the world ये किसे कहते हैं, किसे कहते हैं रूफ ऑफ द वर्ल्ड? ये होमवर्क है, ठीक है। चलो यहां से आगे बना लिया आपने ये, अब यहां से आगे चलते हैं। तो अरे यार आगे बढ़ने से पहले क्लास को लाइक तो करो, लाइक तो करो क्लास को, एक बार लाइक तो बनता है भाई, है ना, एक लाइक तो बनता है, लाइक तो बनता है।
जब तक लाइक नहीं करोगे क्लास आगे नहीं चलेगा, लाइक करोगे तभी यहां से क्लास आगे चलेगा, वरना नहीं चलेगा। वेल डन। अब आ जाते हैं अपने टॉपिक पे। चलो अब अब हम बात करेंगे बेटा एक एक करके उत्तर और उत्तर पूर्वी पर्वतमाला में हमारे पास क्या है। ट्रांस हिमालय देख लिया, पामीर की गांठ देख ली है ना। चले तो भारत के, अगर भारत के अंदर बेटा आप हिमालय का विस्तार देखो, हिमालय है ना, हिमालय का विस्तार कुछ ऐसे है, ठीक है, कुछ ऐसे हिमालय का विस्तार है। ऐसे विस्तार होने का मतलब हिमालय का विस्तार है नॉर्थ वेस्ट से लेके इधर साउथ ईस्ट। लेकिन बेटा इसमें एक समझने वाली बात है, ऐसा नहीं है कि हिमालय, सुन लो बेटा यहां इंपॉर्टेंट पॉइंट, ऐसा नहीं है कि इधर कश्मीर से लेके, या हम हिमालय की बात करें नंगा पर्वत से लेके, अभी नंगा पर्वत कनेक्ट हो रहा है ना, नंगा पर्वत किस श्रृंखला में, यस, अगर हम कह रहे हैं नंगा पर्वत से लेके अरुणाचल प्रदेश में नामचा बरवा तक अगर हम ओवरऑल हिमालय को देखें तो उसका विस्तार हमें उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर में देखने को मिलता है। लेकिन लेकिन बेटा अलग अलग हिस्सों में हिमालय में कहीं ये इस इस डायरेक्शन में है, कहीं ये इस डायरेक्शन में है, कहीं ये इस डायरेक्शन में है और कहीं ये इस डायरेक्शन में है। तो इसका डायरेक्शन, अब अब इस डायरेक्शन का चेंज होने के पीछे फोर्स है, है ना, वो किस किस डायरेक्शन से फोर्स काम कर रहा है, ओके। तो ओवरऑल ये हमें नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट को देखने को मिल रहा है, लेकिन अलग अलग क्षेत्रों में कहीं उत्तर पश्चिम, कहीं पूर्व पश्चिम, कहीं दक्षिण से लेके उत्तर पूर्व, तो कहीं उत्तर से लेके दक्षिण, ये हिमालय कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल रहा है। तो अब हम ये देखेंगे कि ये अलग अलग जो डायरेक्शन है ये हमें कहां मिलती है। मतलब सिक्किम में आपको ये ईस्ट वेस्ट देखने को मिल रहा है, वहीं अरुणाचल प्रदेश में ये आपको नॉर्थ से साउथ देखने को मिल रहा है। चलेगा, ये बात समझ में आई आपको?
ठीक है, तो ये देखिए, तो भारत के उत्तर पश्चिम भाग में हिमालय की ये श्रेणियाँ उत्तर पश्चिमी दिशा से दक्षिण पूर्व की ओर फैली है। दार्जिलिंग और सिक्किम के क्षेत्र में ये ये दार्जिलिंग और सिक्किम में ये बेटा ईस्ट वेस्ट फैली है, ई है ना, वेस्ट टू ईस्ट फैली है। ओके, इधर ये आपकी फैली है नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट फैली है। उसके बाद ये कहता है अरुणाचल प्रदेश में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व है। अगर अरुणाचल प्रदेश जाते हो तो दक्षिण दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर देखने को मिल रही है। और उसके बाद अगर मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड में अगर आप इसको देखोगे तो ये नॉर्थ से साउथ देखने को, तो अलग अलग देश के क्षेत्र में इसका जो विस्तार है, इसका जो डायरेक्शन है फैलाव की, वो डिफरेंट डिफरेंट है। देखो यहां पे, इसको आप यहां पे देख सकते हो बेटा, देख लीजिए ये वाला डायग्राम देखो आप मेरे साथ। यहां उत्तर पश्चिम में देखो कैसे जा रहा है बेटा, ऐसे जा रहा है, जा रहा है क्या? इधर आप चलिए सिक्किम में ये ऐसे जा रहा है। ओके, अरुणाचल प्रदेश में देखिए ये ऐसे जा रहा है। और इधर नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम में देखिए ये ऐसे जा रहा है। आया समझ में? ठीक है, वेल डन, बहुत ही बढ़िया। चलते हैं अब यहां से आगे। तो वृहद हिमालय जिसको हम बोलते हैं ग्रेट हिमालय है ना, जिसको हम केंद्रीय अक्षीय श्रेणी भी बोलते हैं, सेंट्रल एक्सिस हमारी जो ये रेंज है, है ना, जो पूर्व पश्चिम अगर हमें देखें कि पूर्व से लेके पश्चिम तक इसका विस्तार देखें सबसे लंबी है 2500 किलोमीटर, और अगर इसकी चौड़ाई देखें तो 160 से 400 किलोमीटर के बीच में है। ओके, और ये जो हिमालय है बेटा ये क्या काम करता है? ये हमारी इंडिया के नॉर्थ में एक मजबूत वॉल के रूप में काम करता है, वॉल के रूप में काम करता है बेटा हिमालय। अब ये हिमालय का अगर इंपॉर्टेंस देखें कि ये हिमालय हमारे लिए इसका महत्व क्या है, हिमालय का इंपॉर्टेंस क्या है। पहली बात तो बेटा ये उत्तर से आने वाली ठंडी हवाओं को रोकता है। अगर इंडिया के नॉर्थ में ये हिमालय ना होता तो उत्तर उत्तरी अक्षांशों से आने वाली हवाएँ सीधे इंडिया में एंटर करती और यहाँ की जो जलवायुवीय दशाओं को और मौसम को जबरदस्त रूप से प्रभावित करने वाली थी। पहला हिमालय का इंपॉर्टेंस पहला।
कि ये एक रक्षा दीवार, दूसरा ये एक रक्षा दीवार की तरह भी काम करता है जिसका हमारा सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंस है। तीसरी बात आप एक ये, ये देखो बेटा, जब हमारा मॉनसून आता है, मॉनसून एक शाखा यहां से एक शाखा यहां से एंटर करती है तो हिमालय उसको डायरेक्शन देता है, तो हमारे मॉनसूनी वर्षा को भी प्रभावित कौन करता है? मॉनसूनी वर्षा है ना, उसका वितरण, उसको इंपैक्ट करता है हिमालय। उसके साथ हिमालय, हिमालय ने क्या दिया इंपॉर्टेंस हमें? बायोडाइवर्सिटी, जबरदस्त बायोडाइवर्सिटी का क्षेत्र है हिमालय हमारा। बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी दी है। ये हिमालय का महत्व, ये हिमालय का महत्व, ठीक है। उस और, और क्या दिया है हिमालय ने? हिमालय ने और क्या दिया है? आप यूपीएससी एस्पायरेंट हो, ऐसे ही बता देता हूं आपको क्या दिया है हिमालय ने। लबासना, ठीक है, लबासना दी है या नहीं दिया? उसके तो हिमालय आपको क्या दे रहा है? हिमालय आपको पर्यटन दे रहा है। हिमालय आपको सदा नीरा नदियां दे रहा है, ठीक है। हिमालय आपके लिए स्वच्छ जल का स्रोत है हिमालय आपके लिए, ठीक है। हिमालय वाली जो नदियां है वहां पे आपने बड़े हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट है आपके, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट है हिमालय ने दिए आपके। तो अगर यूपीएससी आपसे हिमालय का इंपॉर्टेंस पूछे तो हिमालय ने हमारे कल्चर को, तो अगर मैं कहूं हिमालय ने क्या किया, हिमालय ने हमारे कल्चर को, हमारे कल्चर को, हिमालय ने हमारी क्लाइमेट और वेदर को, हिमालय ने हमारी इकोनॉमी को, और हिमालय हमारे बहुत सारे रिसोर्सेज को, ठीक है, ये हिमालय का इंपॉर्टेंस है हमारे लिए।
ठीक है, और भी जो आपके मन में आए, डेढ़ सौ शब्द में क्वेश्चन आ सकता है, डेढ़ सौ शब्द में प्रश्न आ सकता है, 150 वर्ड्स में, तो आप बना देना बेटा, है ना, एक डायग्राम बना देना और 150 शब्दों में हिमालय को डिफाइन कर देना, हिमालय का आपके इंडिया के लिए इंपॉर्टेंस क्या है। चलो, तो हिमालय भारतीय उपमहाद्वीप और मध्य पूर्वी एशियाई देशों के बीच एक मजबूत लंबी दीवार के रूप में खड़ा है हिमालय। उसके बाद यहां पे आपको जो उच्चावच है, पर्वत श्रेणियां है ना, उनका जो अलाइनमेंट है, तो उन सभी चीजों को दिमाग में रखते हुए हमें हिमालय का विभाजन किया है। अब बेटा हमें हिमालय को पढ़ना है, तो हिमालय को स्टडी करना है। हिमालय को स्टडी करने के हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं। तो पहले हम हिमालय का डिवीजन करेंगे, जिसमें से एक डिवीजन मैं आपको बता रहा हूं कि एक डिवीजन है कश्मीर और उत्तर पश्चिमी हिमालय, हिमाचल उत्तराखंड हिमालय, दार्जिलिंग सिक्किम हिमालय, अरुणाचल प्रदेश हिमालय और पूर्वी पहाड़ियां और पर्वत। ठीक है, या या हमारे पास एक और डिवीजन है पंजाब हिमालय, नाम सुना है ना पंजाब हिमालय, कुमायूं उत्तराखंड में भी एक डिवीजन है। फिर उसके बाद आपका नेपाल हिमालय, फिर आपका असम हिमालय। वो वाला डिवीजन हम कम, कल करेंगे, पहले आज हम ये वाला डिवीजन करने वाले हैं कि कश्मीर उत्तर पश्चिमी हिमालय, हिमाचल और उत्तराखंड, दार्जिलिंग सिक्किम, अरुणाचल हिमालय, पूर्वी पहाड़ियां और पर्वत। तो एक एक करके सबसे पहले हम कश्मीर हिमालय को देखते हैं। तो कश्मीर हिमालय में अनेक पर्वत श्रेणियां हैं। तो कश्मीर हिमालय में ट्रांस हिमालय भी है, ग्रेट हिमालय भी है। तो ये देखो यहां अनेक पर्वत श्रेणियां हैं, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर। तो ये जैसे ही नाम आए तो आप समझ जाना ये तीनों के तीनों बेटा ट्रांस हिमालय वाले हैं, और पीर पंजाल। ओके, तो कश्मीर हिमालय का जो उत्तर पूर्वी भाग है, जो वृहद हिमालय और कराकोरम यानी कि ट्रांस हिमालय के बीच में है, एक ठंडा मरुस्थल भी है। यहां पे आपको कोल्ड डेजर्ट भी मिल रहा है। वृहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच विश्व की प्रसिद्ध जो आपकी कश्मीर घाटी डल झील देखने को मिल रही है। चलो तो, तो कराकोरम हो गया, लद्दाख हो गया, जास्कर हो गया, ये पीर पंजाल। जास्कर और पीर पंजाल के बीच में बेटा आपका कश्मीर वैली हो गई। दक्षिणी एशिया की महत्वपूर्ण बहुत सारी हिमानियां हैं, जैसे बाल्टोरो, सियाचीन इसी क्षेत्र में है। यहीं पर आपके करेवा के लिए प्रसिद्ध है बेटा कश्मीर हिमालय। कश्मीर हिमालय आपके करेवास के लिए फेमस है। व्हाट इज दिस करेवा? ये यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछ सकता है, यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछ सकता है कि करेवा क्या है। कौन बताएगा करेवा क्या है? करेवा क्या है? करेवा कौन बच्चा बताएगा करेवा क्या होता है? करेवा सॉइल है। बहुत अच्छा बेटा। तो ये सॉइल कैसे बनी और करेवा क्यों बने, क्यों बने? सॉइल है, ठीक है। तो बेसिकली एक सॉइल है जो आपके सैंड से है ना, क्ले है, जो मैंने क्ले बताया था, क्ले क्या होता है, कॉन्ग्लोमरेट से, इन सबसे बनी हुई आपकी एक सॉइल है। तो ये करेवा बना कैसे बेटा, ये आपसे पूछ सकता है यूपीएससी अगर पूछता है तो। करेवा के फॉर्मेशन की एक छोटी सी कहानी है, अगर आपको याद हो मैंने आपको बताया था कॉस डीसीपी टीजेसी पीईओ एमपी और पीएच। तो ये वाला जो प्लीस्टोसीन है ना बेटा, ये प्लीस्टोसीन, ये वाला प्लीस्टोसीन, इस प्लीस्टोसीन काल में क्योंकि हिमालय पर्वत निर्माण के दौर से गुजर रहा, तो पर्वत निर्माण के दौर से जब हिमालय गुजर रहा है तो उसी दौर में आ, हिमालय से बहुत सारी रिवर्स भी निकल रही है बेटा। तो कुछ ऐसी माउंटेन बिल्डिंग के प्रोसेस में कुछ रिवर को इसने क्या कर लिया, इसको बाधित कर दिया उनके मार्ग को, और रिवर के मार्ग को बाधित करके वहां पे लेक्स फॉर्मेशन हुआ। और उस कुछ टाइम के बाद जब वहां पे वो जल वहां पे नहीं बचाया, जल स्तर कम हो गया, तो जो डिपॉजिट्स मिले हैं या जो रह गए हैं उससे आपके करेवा का निर्माण हुआ। चलेगा ये बात, ये कहानी चलेगी। अब इसकी विशेषता क्या है, ये ये सैफ्रॉन है ना जो आपका केसर, उसकी खेती के लिए बड़ा आइडियल है ये वाला करेवास, सैफ्रॉन के लिए।
तो बृहत हिमालय में कहता है बहुत सारे दर्रे भी देखने को मिलेंगे, जोजिला है ना, पीर पंजाल में बनिहाल हो गया, जास्कर में फोटुला, लद्दाख में खुरदुंगला, ऐसे कुछ पासेस भी है यहाँ पे। अब एक चीज करना बेटा, जब ये इंडिया Geography के साथ मेरा इंडिया मैपिंग के session भी आएंगे, एक चीज याद रखना, इंडिया Geography के साथ, इंडिया Geography के साथ एक काम कर लेना, मेरा इंडिया मैपिंग, इंडिया मैपिंग कर लेना, वो क्लासेस आने वाली है, चार पांच क्लासेस लगेंगे। जैसे ही ये दोनों कंप्लीट हो जाएंगे, हमारे सारे क्वेश्चन यूपीएससी प्रीलिम्स के हमारे इन्हीं session से आएंगे। यूपीएससी प्रीलिम्स इंडिया Geography से कुछ भी आएगा फिर अपने session से ही आएगा, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। अभी जो इंडिया Geography के 20 के आसपास session होंगे, प्लस इंडिया मैपिंग वाले session करने, पांच छह session इंडिया मैपिंग के होंगे, ये दोनों क्लब कर लेना, फिर यूपीएससी प्रीलिम्स में हमारे हाथ से कुछ नहीं जाने वाला, ठीक है। तो नेक्स्ट आ गया इसमें, तो बहुत सारे पासेस देख सकते हो बेटा, हिमालय के अंदर पासेस देख लो, अघिल पास है अगर कभी पूछ लिया जाए, ये पासेस देख लो, मैपिंग में भी कराऊंगा। बुर्जिल है, जोजिला है, बनिहाल है, कराकोरम है, खारदुंगला मैंने आपको अभी बताया था, सासेरला, पेंसिला, बारालाचा, रोहतांग, शिपकिला, माना, नीति, लिपुलेख, ये सब पासेस है हिमालय के। इधर उत्तर भारत में जो हमारा इस वाली साइड का जो हिमालय है, है ना, कश्मीर, हिमाचल और उत्तराखंड, तो बहुत सारे हिमनद भी है यहाँ पे हमारे, ग्लेशियर्स है। ग्लेशियर्स को देखते हैं एक बेटा, यहाँ पे देखो ये हिस्पार ग्लेशियर है, हिस्पार, चोगोलांगमा, कार्डोपिन, सासेनी, नाम याद रख लो, सिर्फ नाम याद रखोगे प्रीलिम्स क्योंकि एमसीक्यू बेस्ड है तो आपको एलिमिनेशन में हेल्प हो जाएगा, आपको रहेगा हाँ कहीं ना कहीं हमने हिस्पार पढ़ा है, ठीक है। कॉर्डोपिन हो गया, सासेनी होगा, ये बियाफो हो गया, दिस इज बियाफो, बियाफो हो गया, पुन्हामा, बाल्टोरा, ये देखो सियाचीन हो गया, रिमो ग्लेशियर हो गया, ये सब कुछ ग्लेशियर्स है हमारे यहाँ के, ठीक है, कुछ ग्लेशियर्स हो गए ये। कुछ यहाँ पे हमारी जो झील है बेटा कश्मीर में, याद रखना कश्मीर हिमालय में दो तरह की झील है, एक फ्रेश वाटर लेक्स है, फ्रेश वाटर है, और एक है हमारी सॉल्ट लेक। सॉल्ट लेक्स भी है, फ्रेश वाटर लेक्स भी है, दोनों है।
ठीक, तो जैसे आप जान सकते हैं यहां पे जो अलवण यानी कि फ्रेश वाटर, ताजा जल, ताजा जल झील है, फ्रेश वाटर की है, डल झील है, वुलर झील है। लेकिन यहीं पे हमारी कुछ सॉल्ट लेक्स भी है, salt water lake, salt water lake जैसे है यहां पे पेंगोंग शो, ये झील है, सो मुरोरी, ये ये आपकी सॉल्ट वाटर है। तो यहां पे लिख लेना बेटा, है ना, फ्रेश वाटर के जितने भी ये दोनों नाम हैं और सॉल्ट वाटर लेक है, सॉल्ट वाटर, इनके नाम लिख लेना आप यहां पे। तो डल झील और वुलर झील क्या है, फ्रेश वाटर, और उसके बाद पेंगोंग शो और सो मुरोरी, ये दोनों आपकी सॉल्ट वाटर लेक है। ओके, वेल डन। एक सेकेंड रुकिए, आपके कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं मुझे, एक सेकेंड रुकिए। चलो ठीक है, उसके बाद चलो सिंधु, सिंधु और जो उसकी सहायक नदियां है, सिंधु उसकी सहायक नदियां झेलम, चेनाब, इसी क्षेत्र से होके बह रही है। सिंधु तो मैंने आपको बताया भी था, कैलाश रेंज से निकल रही है, कैलाश से, कैलाश से निकल रही थी ये। ओके, जम्मू और कश्मीर की राजधानी है ना श्रीनगर, यहां पे झेलम नदी के किनारे पर ही स्थित है, तो श्रीनगर को आप देख सकते हैं, श्रीनगर। तो ठीक है, इतना हो गया। इसके बाद कश्मीर में बेटा एक मतलब जो कश्मीर हिमालय के अंदर हमें एक बड़ा जबरदस्त फीचर देखने को मिलता है। तो बेसिकली तो आपने देखा होगा नदियां जो विसर्पण करती है, है ना, विसर्पण जो करती है, ये जो उसका विसर्पण है ये उसकी प्रौढ़ावस्था का लक्षण है, प्रौढ़ावस्था। लेकिन कश्मीर के, कश्मीर हिमालय के अंदर जो आपकी झेलम नदी युवा अवस्था में है, लेकिन एक ऐसे विशिष्ट स्थल रूप का निर्माण करती है जो देखने में ऐसा लगता है जो विसर्प टाइप की आकृति जो कि प्रौढ़ावस्था में देखने को मिलती है, ऐसी आकृति का निर्माण करती है। आप ये देख सकते हैं, दिस इज झेलम। ठीक है।
नेक्स्ट चलते हैं। फिर आया हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय। तो ये रावी है ना, पश्चिम में रावी नदी और पूर्व में आपकी काली नदी के बीच में स्थित है। जब हम रिवर्स पढ़ेंगे बेटा, ये सारे रिवर्स के जो नाम आ रहे हैं ना, जो रिवर्स पढ़ेंगे ये सब क्लियर हो जाएंगे, इसलिए इनसे आप ज्यादा परेशान मत होना। तो हिमालय की तीन जो मुख्य पर्वत श्रृंखला है, ग्रेट हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक, आपको तीनों यहां पे देखने को मिलती है हिमा हिमाचल और उत्तराखंड में। क्या कह रहा है बेटा, ध्यान से सुनो। ग्रेट हिमालय, महान हिमालय या वृहद हिमालय, लघु हिमालय, शिवालिक हिमालय, तीनों आपको यहां देखने को मिलते हैं। तो हिमालय की तीनों मुख्य पर्वत श्रृंखलाएं वृहद हिमालय, लघु हिमालय, जिस लघु हिमालय जिनको हिमाचल में धौलाधार और उत्तराखंड में नागटिब्बा कहा जाता है, और उत्तर दक्षिण दिशा में फैली हुई शिवालिक इस हिमालय खंड में स्थित है। महत्वपूर्ण नगर है जैसे धर्मशाला, मसूरी, कसौली, अल्मोड़ा, लैंसडाउन, रानीखेत है ना आपका मसूरी, मसूरी यस यहीं पे है आपका लाल बहादुर शास्त्री लबासना। ठीक है, हर यूपीएससी एस्पायरेंट के दिल की धड़कन है ना, आप में से हर कोई यहां पे जाके कुछ समय व्यतीत करना चाहता है ना। ओके, तो इस अभी देखो बेटा आपका जो अगर मैं कहूं जो मसूरी है, मसूरी तो बेसिकली मसूरी आपका मिडिल हिमालय के अंदर है, मध्य हिमालय। मसूरी का नाम सुना है ना, मसूरी मिडिल हिमालय में है आपका। ओके, तो दो महत्वपूर्ण स्थलाकृति है यहां पे। एक आपको दून वैलीज है ना, एक तो आपको दून वैलीज है ना यहां पे देखने को मिल रही है बेटा। बेसिकली दून वैली क्या होता है, लंबा विस्तृत है ना, लंबा विस्तृत क्षेत्र है ये आपका। ठीक है, लंबा विस्तृत मैदान है एक तरीके से। ठीक है, लंबा विस्तृत, जैसे आपने नाम सुना होगा देहरादून, नाम सुना है देहरादून आपने?
तो लंबी चौड़ी घाटी है ये, लंबी विस्तृत मैदान या ये घाटी क्षेत्र है। तो यहाँ पे जो डिपॉजिट्स है उन, उनके जमाव से इन वैलीज का निर्माण हुआ है, दून वैली। ठीक, चले देहरादून का आपने नाम सुना होगा, तो यहाँ की विशेषता है। कुछ और भी दून देख लो, चंडीगढ़ कालका दून हो गया, नालागढ़ दून, देहरादून, हरी के दून, कोटा दून, ये सब शामिल है। वैली ऑफ फ्लावर भी आपके इसी हिमालय के अंदर है, वैली ऑफ फ्लावर, फूलों की घाटी। चलो ये वाला हो गया। गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब, ये सब के सब यही है इसी उत्तराखंड और हिमाचल हिमालय के अंदर। पांच प्रयाग आपके जो नदी संगम है, विष्णु प्रयाग है ना, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग, देव प्रयाग, वो सब आपके यहीं पे मिलते हैं सभी प्रयाग। फिर आ गया दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय, ये पूर्व और पश्चिम की ओर फैला हुआ हिमालय है, है ना। यहां पर तीस्ता नदी बहती है, तो इसके पश्चिम में नेपाल हिमालय और पूर्व में है भूटान हिमालय। तीस्ता नदी इस हिमालय से होके बह रही है। कंचनजंगा, बेटा याद रखना पिछले साल यूपीएससी ने प्रीलिम्स में, यूपीएससी प्रीलिम्स 2022 हिमालय के डिवीजन से क्वेश्चन आया है, हिमालय के विभाजन से। हाँ, जो अभी आपको लग रहा होगा ना बड़ा सरल सा कि इससे क्या क्वेश्चन पूछेगा, 2022 यूपीएससी प्रीलिम्स हिमालय के विभाजन से क्वेश्चन है, पलट के देख लेना पेज। मैं इसलिए हमेशा कहता हूं ज्योग्राफी एनवायरनमेंट क्वेश्चन सरल रहेंगे, क्योंकि एक तो हमारा कवरेज बहुत ज्यादा होलिस्टिक है, है ना, सबसे ज्यादा होलिस्टिक कवरेज मिलेगा। दूसरा, एक्यूरेसी रेट ज्योग्राफी एनवायरनमेंट में बाकी सभी सब्जेक्ट से ज्यादा है, क्योंकि भैया जो ट्रांस हिमालय बन गया तो बन गया, कराकोरम बन गया तो बन गया, लद्दाख श्रेणी बन गई तो बन गई, जास्कर बन गया तो बन गया। अभी यूपीएससी उसमें कुछ बदल नहीं सकता। अब यूपीएससी के बस की बात नहीं है कि अगर ये कराकोरम है, ओके, आ, ये लद्दाख है, ठीक है, और ये आपका जास्कर है। अब यूपीएससी के बस की बात नहीं कि इसको लद्दाख कर देगा, है ना, कोई आरबीआई या सेंट्रल गवर्नमेंट के निर्देश से कराकोरम लद्दाख नहीं हो जाएगा और लद्दाख कराकोरम नहीं हो जाएगा, समझ गए। कोई सरकार आ जाए, कोई संसद आ जाए, कोई सी डेमोक्रेसी आ जाए।
ओके, कैसे ही बिल पारित कर लो आप। तो हमारे सब्जेक्ट की एक्यूरेसी रेट बाकी सब सब्जेक्ट से सबसे ज्यादा है, geography और एनवायरनमेंट की। और याद रखना आपके प्रीलिम्स के सिलेक्शन का आधार ये दो ही सब्जेक्ट सबसे बड़े आधार बनने वाले हैं। एक्यूरेसी रेट ज्यादा है, 25 में से 18-19 क्वेश्चन के सॉल्व होने की संभावनाएं फुल है। चलो, तो यहां तेज बहाव वाली तीस्ता नदी बहती है। हमें करना क्या है, तो इन सब्जेक्ट में जो हमारा प्रयास है ना बेटा, इन सब्जेक्ट में यूपीएससी बस आपको जो परेशान कर सकता है वो थोड़ा सा रेंज बढ़ा सकता है सब्जेक्ट की, वो ऑलरेडी हमारी बढ़ी हुई है, है ना, कि कुछ नया पूछ ले, कुछ नए तरीके से पूछ ले, वो ऑलरेडी हमने फुल एक्सटेंड करके चल रहे हैं इस बार, है ना, इतना बड़ा बैंड लेके चल रहे हैं इस बार हम। पूछो भाई, पिछले साल ये लेके चल रहे थे, इस बार हमने उसका लो इतना चौड़ा, पूछ लो आप कुछ भी पूछना है हमसे geography में, एनवायरनमेंट में, कोई सा कंसेप्ट लिया हो, कुछ भी लिया हो, सब कर रहे हैं इस बार हम। तो वो जो एक चीज कर सकता है वो ऑलरेडी मैंने कर दी। आपके अंडरस्टैंडिंग की रेंज को, टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग को स्ट्रेच कर रहा था, वो मैं ऑलरेडी कर रहा हूं। यही वो खेल सकता है और यही मैंने वो काम कर दिया है। तो, तो यहां पे तीस्ता नदी है, कंचनजंगा जैसी ऊंची चोटियां है, गहरी घाटियां है। यहां पे लेप्चा जो जनजाति मिलती है और दक्षिण भाग में कुछ मिश्रित जनसंख्या नेपाली, बंगाली और मध्य भारत की जनजातियां यहां पे शामिल है। दिस इज दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय। यूपीएससी आपसे ऑर्डर भी पूछ सकता है बेटा, order west to east ranges का ऑर्डर पूछ सकता है, नॉर्थ से साउथ ऑर्डर पूछ सकता है, सब करेंगे, डोंट वरी, एक एक करके सभी कर रहे हैं। यहाँ की प्राकृतिक दशाएं जैसे मध्यम ढाल है। अभी आप देखो बेटा हम फिजियोग्राफी पढ़ रहे हैं तो हम सॉइल भी पढ़ रहे हैं, वेजिटेशन भी, लोगों की इकोनॉमी भी, सब जानने की कोशिश, तभी ये फिजियोग्राफिक डिवीजन है बेटा कि कुछ कुछ हम थोड़ा थोड़ा सब कुछ पढ़ रहे हैं, है ना, सब कुछ पढ़ रहे हैं हम। इधर सॉइल भी देख रहे हैं, जहां संभव होगा जरूरी होगा वेजिटेशन भी देखेंगे, है ना, लोगों को भी देखेंगे, ह्यूमन Geography के जो हमारे डायमेंशंस है वो सब देख रहे हैं हम। तो ये फिजियोग्राफी की चल रहा है। तो कहता है यहां पे जीवाश्म युक्त मिट्टी है, संपूर्ण वर्ष वर्षा की स्थिति है, मंद शीत ऋतु है, तो चाय के बागान लगाए जा सकते हैं। तो वो आपसे पूछेगा सिक्किम हिमालय पश्चिमी हिमालय की तुलना में या कश्मीर या उत्तराखंड या हिमाचल हिमालय की तुलना में ज्यादा आइडियल क्यों है इधर टी के लिए। तो ये सारी दशाएं हैं बेटा, ये आइडियल कंडीशंस है जो इसको उससे बेटर बनाती है। ये यूपीएससी में आपको हेल्प करेगा।
उसके बाद शेष हिमालय से यह क्षेत्र भिन्न है क्योंकि यहां पे द्वार स्थलाकृतियां मिलती है। उधर था दून, उत्तराखंड हिमाचल में दून था, इधर है द्वार। तो व्हाट इज द्वार? तो हिमालय के फुट हिल्स में जलोढ़ बाढ़ के मैदान है एक तरीके से, ये द्वार यहां पे मिल रहे हैं, जिनका उपयोग चाय के बागान लगाने में किया जाता है। सिक्किम और दार्जिलिंग हिमालय अपने खूब खूबसूरती के लिए, है ना, वनस्पति फ्लोरा, अपने फोना के लिए, ऑर्किड्स के लिए ये काफी फेमस है, प्रसिद्ध है। उसके बाद नेक्स्ट आया हमारा, क्या आया, चलो भाई आगे, कहां अटक गए, चलो ये देख लो। ये दिखाने से मना कर रहा था कि हम बच्चों को इतना खूबसूरत सिक्किम हिमालय नहीं दिखाते। ये दिस इज सिक्किम। कैसा लग रहा है, कैसा है? ठीक है, बढ़िया। फिर आया अरुणाचल हिमालय। बेटा अरुणाचल, अरुणाचल हिमालय समझ गए, अरुणाचल प्रदेश। तो ये भूटान हिमालय से लेकर पूर्व में जो अरुणाचल में दिफू जो पास है वहां तक है। तो दक्षिण से उत्तर पूर्व की ओर इसका विस्तार है। मैंने पहले ही बताया था अरुणाचल प्रदेश में विस्तार कुछ ऐसा है। तो मुख्य चोटी कांगतू, नामचा बरवा इसी अरुणाचल वाले हिमालय में है। तो अरुणाचल हो गया। तो ये उत्तर से दक्षिण दिशा में तेजी से बहते हुए गहरे गोर्ज बनाने वाली नदियां इसको कई हिस्सों में काट रही है। ब्रह्मपुत्र आपको इधर देखने को मिलती है। उसके साथ ही नामचा बरवा को पार करने के बाद ब्रह्मपुत्र यहाँ पे एक गहरा गोर्ज बनाती है। तो गोर्ज क्या होता है ये ऑलरेडी मैं आपको Geomorphology में समझा चुका हूं। व्हाट इज गोर्ज? Geomorphology में मैंने नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृति, नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृति में मैं आपको ये बता चुका हूं, ठीक है। तो यहां की प्रमुख नदियां है कामेंग, सुबनसिरी, दिहांग, दिबांग, लोहित प्रमुख नदियां है, बारामासी है, बहुत सारे वाटरफॉल्स यहां को देख। गोर्ज बताया है ना बेटा, गोर्ज Geomorphology में नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृति है, बताइए, उधर मैंने आपको गोर्ज बताया है, ठीक है, ठीक है। इसके बाद क्या है मुख्य विशेषता है, यहां पे बहुत सारी जनजातियां मिलती है बेटा, है ना। जनजातियों के नाम देख लो, कुछ जनजातियां हैं मोनपा, डाफला, अबोर, मिशमी, है ना, निशी, नागा। इधर एक इंपॉर्टेंट चीज है, यहां पे झूमिंग कल्टीवेशन होता है बेटा। What is this jhuming? Jhuming cultivation.
या इसको हम स्लैश एंड बर्न बोलते हैं, स्लैश एंड बर्न। ये ये क्या है भाई, स्लैश एंड बर्न, या आप इसको स्थानांतरी स्थानांतरित कृषि बोलते हो। स्थानांतरित कृषि क्या है? बेसिकली लोग बाग क्या करते हैं, जंगल को, पेड़ को, वनस्पति को काट के जलाते हैं, कुछ टाइम के लिए उधर एग्रीकल्चर करते हैं। जैसे ही सॉइल की प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है दूसरे क्षेत्र में जाके इसी काम को करते हैं। This is slash and burn, jhuming या स्थानांतरित कृषि। चलेगा? चलेगा ये आपको? तो इनमें से ज्यादातर जो जनजातियां है अरुणाचल प्रदेश की झूमिंग खेती करती है, स्थानांतरित कृषि या स्लैश और बर्न कृषि भी इसको कहा जाता है। चलो झूमिंग वाला हो गया। ये जैव विविधता बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा जैव विविधता में धनी है ये ये क्षेत्र। बायोडाइवर्सिटी बेटा देखो, बायोडाइवर्सिटी को क्या चाहिए है ना, बायोडाइवर्सिटी को क्या चाहिए, क्या चाहिए इसको बताओ, ये क्या चाहती है जैव विविधता? इसको कुछ नहीं चाहिए, दो चार छोटी छोटी चीजें चाहिए। इसको तापमान चाहिए, ओके, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, और इसको वर्षा चाहिए। जहां जितना बढ़िया इन दोनों का कॉम्बिनेशन, उधर बायोडाइवर्सिटी उतनी ही बढ़िया। तो नॉर्थ ईस्ट में ये दोनों कॉम्बिनेशन ठीक ठाक टेम्परेचर है, रेनफॉल भी आप जानते हो बंगाल की खाड़ी वाली शाखा सीधी एंटर करती है उधर से। तो ये सबसे ज्यादा प्राथमिक है। उसके बाद बाकी सारी चीजें भी बेटा, ये दोनों सबसे ज्यादा प्राइमरी है। उसके बाद आपकी आ, स्लोप हो गया, आपका सॉइल हो गया, न्यूट्रिएंट्स हो गए, वो भी रोल प्ले करेंगे, लेकिन प्राइमरी ये दोनों है। ठीक है, तो काफी उबड़ खाबड़ यहाँ की टोपोग्राफी है, परिवहन कनेक्टिविटी बहुत ही नाम मात्र की है। तो आगे चले यहाँ से, ये आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत नजारे भारत के ही है बेटा, ये सब भारत के, भारत भूमि है ना। चलो उसके बाद आ गया पूर्वी पहाड़ियां और पर्वत। ठीक है, ईस्टर्न हिल्स एंड माउंटेन, इसके अंदर क्या आएगा बेटा, जैसे ये मान के चलो ये हो गया था, ठीक है, ये अरुणाचल हो गया था, ओके। तो अब अरुणाचल के बाद ये आपकी यहां पे पूर्वी नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ठीक है। तो यहां पे अब हम कुछ कुछ पहाड़ियां है हमारी, तो हिमालय पर्वत के इस भाग में पहाड़ियों की जो दिशा है नॉर्थ से साउथ है बेटा, नॉर्थ से साउथ।
तो अलग अलग नामों से जानी जाती है, जैसे पटकई बुम, नागा पहाड़िया, मणिपुर पहाड़िया, मिजो और लुसाई हिल्स, ये सब इस क्षेत्र की, इस क्षेत्र में ये हिमालय है। और और क्या है यहाँ पे, ये खराब हो गया भाई, है ना। तो यह एक नीची पहाड़ी, इधर भी बेटा ऐसा नहीं है कि सिर्फ अरुणाचल के अंदर ही आपका slash and burn and jhuming cultivation होता है, यहां पे भी झूमिंग कल्टीवेशन है आपका, इस क्षेत्र में आपका झूमिंग कल्टीवेशन है, इधर आपका झूमिंग कल्टीवेशन है। चले हो गया ये एक एक। तो इधर आप देख सकते हैं, ये अरुणाचल में आपने देखा था डाफला, डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी। कराऊंगा, टेंशन ना लो, जब मैपिंग वाली क्लास होगी ना, एक एक पहाड़ियों को खोज खोज के लाएंगे। मैपिंग की जब क्लास होगी बेटा, एक एक पहाड़ी को खोज खोज के लाएंगे, एक एक पहाड़ी है ना, सबके अंदर लेके चलेंगे आपको। ओके, मैपिंग वाले लेक्चर्स इनके साथ बेटा मैं इसलिए इंक्लूड नहीं कर रहा, वरना ये बहुत बल्कि हो जाएंगे आप लोगों के लिए, बहुत ज्यादा बल्कि है ना। पता चल रहा है कि हम नॉर्थ ईस्ट से ही दो दिन से नहीं निकले, तो मैपिंग का एक अलग सीरीज रखेंगे ताकि आपको अलग से थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा, उसको ज्यादा एंजॉय करोगे, बल्कि हो जाएंगे वरना भाई ये लेक्चर। इधर देखो आपकी ये पटकई बुम है, ये नागा हिल्स है, इधर मणिपुर हिल्स आएगा, इधर मिजो हिल्स आएगा, नॉर्थ से साउथ इसका ये आपको ये देखने को मिल रही है। तो दिस इज ओके. तो तो बराक जो बेसिकली बराक है, मणिपुर और मिजोरम की एक मुख्य नदी है, है ना। मणिपुर घाटी के मध्य में एक झील भी है वहां पे, जिसको लोकटक झील बोलते हैं। यहीं पे एक बहुत महत्वपूर्ण है ना, एक नेशनल पार्क है जो यूपीएससी पता नहीं बहुत ज्यादा लगाव है। पिछले साल नहीं पूछा, एक साल छोड़ के एक साल पूछता है, पिछले साल नहीं पूछा, हो सकता है इस साल वापस उस नेशनल पार्क को पूछ ले। तो ऑलरेडी ऑल्दो मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा, अगर आप में से किसी को पता हो कि यहां पे जो एक नेशनल पार्क है उस नेशनल पार्क का नाम क्या है, कोई बता सकता है? <clears throat> कोई बताएगा? केबुल लेम जाओ, ठीक है, बहुत बढ़िया। एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी में पढ़ाऊंगा, डोंट वरी। तो एक झील है, ये चारों ओर पहाड़ियों से घिरी हुई है। मिजोरम है, मिजोरम बेसिकली जो जिसे मोलेसिस बेसिन भी कहा जाता है, यहाँ जो सॉफ्ट वो सॉफ्ट और असंगठित चट्टानों से ये बना हुआ है, ठीक है। ये मिजोरम हो गया।
और नागालैंड में ज्यादातर जो नदियां बह रही है, कहता है कि वो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां है। ओके, तो इधर एक महत्वपूर्ण रिवर हो गई, बराक रिवर एक इंपॉर्टेंट रिवर हो गई। उसके साथ साथ मणिपुर के ही पूर्वी भाग में है ना एक बहने वाली, जैसे सपोज करो बेटा ये मणिपुर था, दिस इज मणिपुर, यहां पे मणिपुर है, तो कुछ रिवर इधर आ रही है, कुछ रिवर वेस्ट की ओर जा रही है, कुछ रिवर ईस्ट की ओर जा रहा है। तो कहता है मणिपुर के पूर्वी भाग में बहने वाली नदियां जैसे चिंदविन नदी की सहायक नदियां है, ओके, और म्यांमार में बहने वाली इरावती नदी की ये जो एक सहायक नदी है, ठीक है। और क्या हो गया यहाँ पे, तो यहाँ पे तो आज का session यहीं एंड करते हैं। कल हिमालय का दूसरा डिवीजन करेंगे, दूसरे टाइप का डिवीजन करेंगे हिमालय का, जो नदी घाटी आधारित, जो हम पंजाब हिमालय, फिर उसके बाद उत्तराखंड में चलेंगे, नेपाल में चलेंगे, नॉर्थ ईस्ट में चलेंगे, वो वाला डिवीजन करने के बाद कल हम उत्तर भारत के मैदान को भी पढ़ने वाले हैं। तो कल इवनिंग में सिक्स बजे, सिक्स पी एम पे हमारा एक session होगा। मैं एक session लेने वाला था इकतीस दिसंबर को, वो session मैं नहीं ले पाया था। उस session का नाम था आस्क मी एनीथिंग। तो जिस भी बच्चे का कोई भी डाउट हो UPSC CSE दो पर्टिकुलरली 2023 वाले, उसके अलावा 2024 वालों का भी अगर कोई एक दो डाउट है तो कल स्पेशल क्लास पे एक session लेने वाला हूं। आपका तैयारी से रिलेटेड, कंटेंट से रिलेटेड, अप्रोच से रिलेटेड कोई भी बात, कोई भी डाउट होगा, कल इस एक घंटे के session में हम डिस्कस करने वाले हैं स्पेशल क्लास पे। इसका लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा आज शाम तक। ऑलरेडी मेरी प्रोफाइल अगर फॉलो कर रखी होगी तो उधर भी आपको ऐप पे ही ऑलरेडी मिल जाएगा। उसके बाद एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी का मेरा प्लस कोर्स चल रहा है, मॉर्निंग नाइन ए एम पे आप आके ज्वाइन कर सकते हैं मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 के साथ। तो अभी 23% का ऑफर भी चल रहा है बेटा, 6 जनवरी तक ये ऑफर है। कोई भी Subscription लो अनअकैडमी का, ऑप्शनल पे भी आपको बेनिफिट मिलेगा बेटा। तीस हजार वाला जो कोर्स है, मेरा रेफरल कोड लगाओगे उस पर 23% का ऑफ मिलके ऑप्शनल भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। geography ऑप्शनल भी कर सकते हैं, कंप्लीट है, कंप्लीट है 167 लेक्चर्स में ये मेरा ऑप्शनल कंप्लीट किया जा चुका है मुझसे द्वारा, मेरे द्वारा। हिंदी माध्यम में geography, हिंदी मीडियम में geography. तो देखो बिना ऑप्शनल के तो आप ये लड़ाई नहीं लड़ने वाले। पर्टिकुलरली मैं 2024 वाले बच्चों को कहूंगा बेटा 24 या 25 वाले, ऑप्शनल आपका सबसे इंपॉर्टेंट पिलर में से एक है। और अगर geography ऑप्शनल आपको रखना है या कोई भी ऑप्शनल आप रखो, तो ये सही समय है 2024 वाले बच्चों के लिए कि आप ऑप्शनल की प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। पांच से छह महीने लगेंगे आपके ऑप्शनल को तैयार होने में, फिर आंसर राइटिंग में दो तीन महीना और लग जाएंगे। तो प्रैक्टिकली नौ दस महीने में आपका ऑप्शनल बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो आप कोई भी ऑप्शनल लो, उसमें आप मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 अप्लाई कर, कर सकते हैं। अभी 23% का डिस्काउंट मिल रहा है। उसके बाद आंतरिक सुरक्षा, ये कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है मेरा। उसके बाद क्या है, उसके बाद ये देखिए स्पेशल क्लास भूगोल के योद्धा, answer art of answer writing, essay writing, ये स्पेशल क्लास। कल आस्क मी एनीथिंग सेशन होगा 6 पीएम पर, इस पे आप आ जाना। परसों से फिर हमारा ये सेशन शुरू हो जाएगा भूगोल के योद्धा। तो geography optional, ethics, internal security, environment and ecology, geography general studies वाला प्लस कोर्स ये आप देख सकते हैं अनअकैडमी प्लस पे अवेलेबल है। और जब आप अनअकैडमी का Subscription लेते हो मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 से, तो बेटा ये मेरे सारे कोर्सेज के साथ साथ बाकी एडुकेटर्स के भी कोर्सेज आपको मिल जाएंगे, चाहे वो हिस्ट्री के टीचर हो चाहे इकोनॉमी के हो, सब तक आपकी एक्सेस होगी। तो उसके बाद स्पेशल क्लासेस है, आपदा प्रबंधन, निबंध लेखन, नैतिकता की अदालत, ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है अनअकैडमी ऐप पर डाउनलोड कीजिए और उसको देख लीजिए। आज का सेशन यही समाप्त करते हैं, कल सुबह 9 बजे मिलेंगे एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी के प्लस कोर्स पे, दोपहर 2 बजे मिलेंगे इंडिया Geography, और कल इवनिंग 6 पीएम पे मिलेंगे अपनी स्पेशल क्लास में। Bye bye, take care.